जो पानी छोड़ा गया है उससे बहुत नुकसान वहाँ पे हुआ। चालीस पचास लोग वहाँ पे बह गए हैं, उसमें जान माल का बहुत भारी नुकसान वहाँ पे है। फसल का जो किसान है, पहले एम एस पी उसको नहीं मिल रही थी, अब वो पूरा किसान बर्बाद हो गया है जहाँ पे पानी भर गया है। आज कई दिन से जो मौसम परिवर्तन हो रहा है और खास करके पहाड़ों पे, पहाड़ी क्षेत्र में उत्तराखंड की हम बात करें तो बहुत ज़बरदस्त बारिश पिछले दो तीन दिन से है। वहाँ से नानक मत्था डैम से जो पानी छोड़ा गया है उससे बहुत नुकसान वहाँ पे हुआ। और पूरे उत्तराखंड की अगर बात करें तो पचास से ज़्यादा लोगों की जो खबर है, चालीस पचास लोग वहाँ पे अभी तक बह गए हैं, उसमें जान माल का बहुत भारी नुकसान वहाँ पे है। और जो पानी नीचे उत्तर प्रदेश में आया तो वहाँ पे भी कई लोग उसमें मारे गए, जान माल का नुकसान है। फसल का जो किसान है, पहले एम एस पी उसको नहीं मिल रही थी, खास करके धान में, दालों में, अब वो पूरा किसान बर्बाद हो गया है जहाँ पे पानी भर गया है। तो सरकार से तुरंत ये है कि उनको राहत पहुंचाई जाए। और हर जगह भी पूरा देश भर में ये कई स्टेट में ये हालात खराब हैं, तो सरकार को तुरंत राहत पहुंचाई जाए वहाँ पे। और हम भारतीय किसान यूनियन के लोगों से भी ये अपील करते हैं कि उनके क्षेत्र में जहाँ पे भी लोग फंसे हुए हैं, वे मवेशी हों, आदमी हो, जान माल का जो नुकसान हो रहा है उनको तुरंत सहायता पहुंचाएं और कल से इस काम पे सब लोग लग जाएं। और सरकार भी उन क्षेत्रों में जाके तुरंत राहत का काम शुरू करें, क्योंकि नुकसान बहुत ज़बरदस्त नुकसान है। जिस तरह से नदियां उफान पे हैं, घरों में, गांवों में जहां तक पानी कभी गया ही नहीं उन गांवों में पानी पहुंच रहा है, वो बरेली हो या दूसरे क्षेत्र हो या पीलीभीत हो, <clears throat> और वो पानी नीचे तक बहता हुआ आ रहा, नुकसान कर रहा है। यही है उत्तराखंड की है। तो सरकारों से अपील है कि वे भी राहत पहुंचाएं और किसानों से भी है कि राहत पहुंचाने का काम करें। धन्यवाद।
वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि देश विदेश से जुड़ी खबरें आप मिस ना करें, क्योंकि कोरोना काल में दो गज दूरी, मास्क है जरूरी। नमस्कार।